हेलो दोस्तों, तो आज बात करते हैं NIT Kurukshetra में ragging होती है या नहीं। तो यार दोस्तों, ragging पहले तो क्या होती है मतलब सब जानते ही हैं, लेकिन यार ragging पहले तो सबको ये पता है कि सीनियर्स करते हैं, ठीक है, करते हैं मतलब होती नहीं है, मतलब अगर होगी तो वैसे सीनियर्स करते हैं, और नहीं तो कभी-कभी क्या होता है कि जो आपके जो क्लासमेट्स होते हैं ना, क्लासमेट्स या फिर मतलब आपके जो सेम ईयर के स्टूडेंट होते हैं वो भी करते हैं। मतलब कभी-कभी क्या सुनने में आता है कि पाँच छः का ग्रुप होता है और उसने एक को बुली किया या एक बच्चे की ragging करी, ठीक है, तो यार वो भी ragging होती है, ठीक है। तो कभी-कभी क्या होता है कि इस केस में ना बच्चे सामने आने से डरते हैं, मतलब कि अरे क्या बोलेंगे सब लोग कि मेरे ईयर वाले ने मतलब वो करा है जो भी। तो यार वो भी ragging होती है, ठीक है। ragging वो नहीं होती जो सिर्फ सीनियर्स करते हैं, ragging वो सब चीज़ होती है जो मतलब किसी ने आपको कुछ बोला या कुछ आपके साथ फिज़िकल करा और आपको बुरा लगा, ठीक है, तो वो ragging होती है। तो ragging यार आपको फिज़िकल भी हो सकती है या फिर मेंटल भी हो सकती है, दोनों ragging होती है। ragging का मतलब ये नहीं है कि सिर्फ आपको फिज़िकली हार्म करना। अगर आपको किसी सीनियर ने या किसी सेम ईयर के स्टूडेंट ने भी कुछ ऐसा बोला या आपको टारगेट किया जिससे आपको अगर मेंटली इफ़ेक्ट हुए हैं तो वो भी ragging में इंक्लूडेड है, ठीक है दोस्तों। तो अब बात करते हैं स्पेसिफिकली NIT की और NIT में केकेआर की। तो यार मैं ये बता दूं, केकेआर में ragging बिल्कुल भी नहीं होती, ठीक है। और ख़ास बात, चार से पाँच साल में कोई भी ragging का केस नहीं आया है। मतलब जो हमारे सीनियर्स थे ना, जो मतलब जब मैं फर्स्ट ईयर में था तो जब जो फोर्थ ईयर में थे वो भी यही बोलते थे कि भाई हमने तो कोई ragging का केस अभी तक सुना नहीं है, ठीक है। तो यार ऐसा मान लो कि ragging होती नहीं है, ठीक है। और फिर भी लेकिन जो वो है ना अथॉरिटीज़, उन्होंने फिर भी बहुत सारे स्टेप्स ले रखे हैं। जैसे कि देखो कैमराज, तुम्हारे लिए देखो हॉस्टल में कैमराज हैं, मेस में कैमरा है और कॉमन रूम में कैमराज हैं, ठीक है। तो कोई भी अगर कुछ मतलब बाई चांस अगर कोई भी इंसिडेंट होने का चांसेस है भी तो भाई कैमराज लगे हुए हैं, तो उससे डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। और अगर कुछ ऐसा होता है तो तुम अपने हॉस्टल सुपरवाइज़र के पास जाओ, वो तुम्हारी मदद करेगा। वो नहीं करता है प्रोफेसर के पास जाओ, मतलब बहुत सारे ऑप्शंस हैं, ठीक है। तो एक तो भाई कैमराज लग रखे हैं तो कोई दिक्कत है नहीं हॉस्टल के लिए, ठीक है। फिर बात करते हैं एच सिक्स की स्पेसिफिकली।
जो एच सिक्स हॉस्टल है ना, उसमें क्या है, जैसे मैं एच सिक्स में था तो उसमें क्या है, बीटेक के first second third fourth year सारे रहते थे, ठीक है। कुछ कुछ बच्चे रहते थे, मतलब सेकंड ईयर के कुछ थे, थर्ड ईयर के कुछ स्टूडेंट और फोर्थ के कुछ। तो यार जब मैं फर्स्ट ईयर में आया था ना, मेरे को एच सिक्स मिला। तो भाई जैसे ही उन्होंने बताया ना कि इसमें बीटेक के सेकंड थर्ड फोर्थ ईयर के हैं, मैं तो समझ गया कि भाई अब तो मतलब खैर नहीं, अब तो रूम में पेलम पेलम हो जाएगा मेरे साथ, ठीक है। लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं दोस्तों, मैं मेरे को भी पता नहीं था कि क्या होगा क्या नहीं होगा, लेकिन कुछ भी नहीं हुआ। मतलब ऐसा बिल्कुल सीन ही नहीं था कि कुछ गलत हो या कुछ ऐसा सिस्टम हो। और एच सिक्स में तो एम टेक के स्टूडेंट्स भी रहते हैं, एम टेक के भी फर्स्ट ईयर के और सेकेंड ईयर के दोनों के स्टूडेंट्स रहते हैं। लेकिन यार तुम सोच सकते हो, जब सेम हॉस्टल में सीनियर्स भी रहते हैं जूनियर्स भी रहते हैं, तब कुछ नहीं हुआ तो, तो कॉलेज में होने का तो कुछ चांस भी नहीं है दूर दूर तक, ठीक है। तो और जो बाकी हॉस्टल है तुम्हारे जो कि वन टू थ्री, उसमें सिर्फ फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स रहते हैं, ठीक है। तो उसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है तुम लोग को, फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स अपना मिल के सही में कोई दिक्कत नहीं है, बढ़िया मौज। तो यार ये तो बात हो गई अपने इस सब चीज़ों की हॉस्टल की। फिर यार जब तुम फर्स्ट ईयर में आते हो ना, तो तुम्हारे साथ दस पंद्रह दिन के स्टार्टिंग के जो दस पंद्रह दिन होते हैं जिसमें तुम्हारा इंडक्शन होता है, खैर इस साल हुआ नहीं कोई बात नहीं, तो उसमें तुम्हारे साथ ना भाई सिक्योरिटी गार्ड्स चलते हैं, ठीक है। जैसे तुम लोग तुम लोग को जाना होता है साढ़े आठ बजे ऑडिटोरियम हॉल जाना होता है, तो पूरा ग्रुप बनता है फर्स्ट ईयर स्टूडेंट्स का हर हॉस्टल के गेट पे, वन टू थ्री और सिक्स हॉस्टल्स के गेट पे, और दो तीन गार्ड्स होते हैं सिक्योरिटी गार्ड्स, वो लेके जाते हैं तुम्हें डेस्टिनेशन तक, ठीक है, जो मतलब तुम्हारा हॉल या ऑडिटोरियम हो गया। और जब तुम्हारा प्रोग्राम ख़त्म हो जाता है उस दिन का, तो वही लेके आते हैं। तुम कहीं पे भी इंडिपेंडेंटली नहीं जा सकते, क्या पता चला तुम अकेले निकल गए हो घूमने, तो ये सब मत करना, ठीक है। अब तुम्हारे पास, तुम तो जो फर्स्ट ईयर में भी जो देख रहे हो तो भाई तुम लोग सीधा सेकेंड ईयर में आओगे, तो कोई बात नहीं, फिर भी जो अगले साल फर्स्ट ईयर में आएंगे उनके लिए। और जो गेट होते हैं ना हॉस्टल के दोस्तों, जो मेन गेट होता है एक हॉस्टल का, उसमें ना एक डायरी होती है, वहाँ पे एक डायरी रखी होती है और वहाँ पे एक सिक्योरिटी गार्ड होते हैं, ठीक है। तो उस डायरी में, उस डायरी में तुम्हें अपनी एंट्री करनी होती है जब भी तुम बाहर जाते हो ना। पहले तो दस बारह दिन तो तुम कहीं जा ही नहीं सकते, मतलब सिर्फ सिक्योरिटी गार्ड के साथ जा सकते हो। उसके बाद जो दस बारह दिन होते हैं, मतलब पहला एक महीना, उसमें तुमको अपनी एंट्री लिखनी होती है हमेशा कि तुम किस टाइम पे बाहर गए हॉस्टल में, वो एंट्री करो, और जब तुम वापस आते हो हॉस्टल में वो टाइम कितना, वो एंट्री करो, ठीक है। तो ये तुमको ध्यान रखना है यार। पत-, पता है, मतलब हम लोग जब फर्स्ट ईयर में थे तो हम लोग यही सोचते थे, मतलब पहला महीना, अरे यार कहाँ बांध रखा है, हमें तो कुछ नहीं होना, क्या ही होगा, कोई नहीं कहता कुछ। तो यार लेकिन फिर भी यार मतलब सिक्योरिटी की बात है तो करना अच्छी बात है। और यार फिर पता है क्या होता है कि अगर मान लो कोई बच्चा बाहर रह गया और मतलब उसके साथ कुछ हो गया गलत, तो यार जो जॉब है ना, जो मतलब वहाँ पे सिक्योरिटी गार्ड है या फिर जो ऑफिशियल्स है यार, उनकी जॉब पे बात आती है। तो यार ऐसा मत करना कि मतलब तुम मस्ती मस्ती में कहीं बाहर चले गए या ऐसा कुछ, तो यार इससे यार हम लोग को भी परेशानी है और जो तुम्हारे लिए ऑफिशियल्स हैं उनको भी परेशानी है, ठीक है। फिर बात करते हैं कि अगर मान लो बाई चांस अगर ragging हो भी जाए, बाई चांस, वैसे तो मतलब point zero zero one percent है कि अगर कुछ हो, लेकिन अगर हो जाए तो भाई तुम्हारे पास बहुत सारे फ़ोन नंबर्स मैं दे देता हूँ, एक पीडीएफ में अटैच कर देता हूँ, वो अपने NIT Kurukshetra की तरफ से ही है, तो वो पीडीएफ पढ़ लो, उसमें सब कुछ लिखा हुआ है, रूल्स रेगुलेशंस और फ़ोन नंबर भी उसमें दिए हुए हैं कि अगर ragging हो, ragging फर्स्ट ईयर में ही नहीं, सेकंड में भी हो सकती है, थर्ड में भी, फोर्थ में भी, मतलब किसी भी साल हो सकती है। तो ये ज़रूरी नहीं कि आपके साथ फर्स्ट ईयर में ही कुछ हो, लेकिन अगर बाई चांस अगर कुछ हो तो मैं पीडीएफ दे देता हूँ, उसमें आप पढ़ लो सब कुछ, उसमें फ़ोन नंबर सब कुछ दिया हुआ है कि कैसे हैंडल करना है सिचुएशन। और यार डरने की ज़रूरत नहीं है, मतलब ठीक है ना, ऐसे कुछ जो ragging मतलब जैसे कभी-कभी जिन जिनकी होती है तो उनको ऐसा लगता है कि भाई जो जिन्होंने करी ना वो डॉन है बिल्कुल ही, ऐसा कुछ नहीं होता भाई। उन लोग को मतलब बस हवाबाजी कर रखी होती है उन लोगों ने कि भाई हम चार पाँच है, ये कर देंगे वो कर देंगे। उनके तुम एक बार कंप्लेंट कर दोगे ना, उनकी गीली पीली हो जाएगी तुम, ठीक है। तो टेंशन मत लेना किसी के अगर हो जाए ना बाई चांस ऐसे, तो बिल्कुल ही खुलेआम कि भाई मैं तो कर रहा हूँ कंप्लेंट, अब देख लेना तुम अपने मतलब, ठीक है। तो इसी के साथ आज के लिए इतना ही, बाकी मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे रहें, सुरक्षित रहें, टाटा बाय बाय।